दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वतन आएगी दोस्त। भगत सिंह का एक बहुत बेहतरीन थॉट है कि साम्राज्य के साम्राज्य उखड़ जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, बट उनके बट उनका विचार नहीं मरता। व्यक्ति मर जाता है बट उनका विचार नहीं मरता। तो वैसे ही अगर मैं बात कर रहा हूं, आज मैं दोबारा दूसरा पार्ट लेके आया हूं, वो हुआ Emphatic sentence. तो ये जो वर्ड आपने सुने हैं, साम्राज्य के साम्राज्य तबाह हो जाते हैं, घरों के घर डूब जाते हैं, बस्तियों की बस्तियां उजड़ जाती हैं, ऐसे सेंटेंसेस को आप कैसे बोलेंगे, आज मैं आपको वही बताने जा रहा हूं। और आज Emphatic sentences का part 2 है और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, अ, क्या है, अ, पार्ट है, क्योंकि अभी तक जो आपने पढ़ा वो बहुत ही ज्यादा बेसिक था, मतलब बच्चों वाला खेल था। असली खेल तो आज शुरू होता है Emphatic sentence का। और कई जगह मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Emphatic sentence आप यूज और कैसे करेंगे part 2। और लास्ट में आपसे मैं 3-4 सवाल पूछूंगा, वो उनके जवाब आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। बट आप उनके जवाब तभी लिख पाएंगे जब आप ये जो वीडियो है ये शुरू से लेके एंड तक देखेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका thsacademy में और आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं Emphatic sentence. तो शुरू करते हैं। तो पहला जो हम, अ, जहां पे हम यूज कर सकते हैं Emphatic sentence का, वो है नाउन और प्रोनाउन। देखो Emphatic सेंटेंसेस में आप क्या यूज करेंगे, नाउन और प्रोनाउन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बट बशर्ते शर्त आपको क्या रखनी है, आपको ये चीज याद रखना है कि ये देखो इसका फॉ-, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। अगर मैं आपको बताऊं तो इसका स्ट्रक्चर होगा इट इज, क्या होगा, इट इज, और यहां पे जहां पे मैंने आई लिखा है यहां पे आप कुछ भी लिख सकते हो, मतलब नाउन भी लिख सकते हो, प्रोनाउन भी लिख सकते हो। अब अगर आप सोच रहे होंगे यार ये नाउन और प्रोनाउन क्या है, तो मैं आपको बता देता हूं, आप नाउन और प्रोनाउन के झंझट में मत पड़ो, आप यहां कुछ भी लिख दो बस। मतलब जैसे मैंने यहां लिखा है इट इज आई, यहां पे आप लिखो, लिख, लिख सकते हो इट इज यू, यहां पे आप लिख सकते हो it was he, it was she, मतलब कुछ भी आप लिख सकते हो इट इज या इट वाज करके। अगर प्रेजेंट में लिखना है तो इट इज आएगा और पास्ट में लिखना है तो इट वॉज आएगा। तो आप देखिएगा आपको बस क्या लिखना है, अ, मतलब नाउन और प्रोनाउन में से कुछ भी चीज लिख देनी है और उसके बाद आपका क्या बन जाएगा, Emphatic sentence बन जाएगा। जैसे यहां पे लिखा है मैंने इट इज आई, यहां पे लिखा है मैंने इट इज मी। देखो बस Emphatic sentence बनाने के लिए आपको बस एक चीज का ख्याल रखना पड़ेगा कि यहां पे अगर आप अपने आप को डिनोट करोगे तो आप अपने आप को सब्जेक्टिव केस में डिनोट करोगे। मतलब कोई भी अगर यहां बंदा आएगा तो वो अपने आप को किस वाले केस में डिनोट करेगा, सब्जेक्टिव केस में डिनोट करेगा। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस क्या होते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। देखो यहां पे अगर आप देखेंगे, आ-, आप गौर से देखेगा कि यहां पे क्या है, देखें कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस लिखा है। जैसे मैं अगर अपने आप को सब्जेक्टिव केस में लगाऊंगा तो मैं अपने आप को बोलूंगा आई, और अगर ऑब्जेक्टिव केस में लगाऊंगा तो मैं बोलूंगा मी। मतलब बस सवाल, मतलब आपके माइंड में बस इतना आना है, अगर आप अपने आप को शुरू में लगाओगे सेंटेंस के तो आप सब्जेक्टिव केस में लगाओगे, और अगर आप अपने आप को लास्ट में लगाना चाहते हो सेंटेंस के तो आप ऑब्जेक्टिव केस में लगाओगे। जैसे अगर मैं अपने आप को बोलूंगा कि, अ, जैसे मैं पढ़ाता हूं तो मैं अपने आप को सबसे पहले लगा रहा हूं तो मैं बोलूंगा आई टीच। बट अगर यही मैं अपने आप को सेंटेंस के लास्ट में लगाऊंगा, जैसे, जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं कि मतलब, अ, मैं, सॉरी, अ, मेरे पापा मेरे को पैसे देते हैं, अब पापा आ गए पहले सेंटेंस के तो क्या आएगा, my father gives me money. अब मैंने अपने आप को क्या लगाया, सेंटेंस के बाद को लगाया, तो यहां पे मैंने मी लगाया, ना कि मैंने यहां आई लगाया। बस आपको ये ख्याल रखना है कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस, तो आप इट इज के बाद कौन सा केस लगाएंगे, सब्जेक्टिव केस लगाएंगे, ऑब्जेक्टिव केस नहीं लगाएंगे। मतलब इट इज मी नहीं लगाएंगे आप, ठीक है। देखो इट इज मी भी सही है, जैसे हम बोलते हैं इट्स मी, आपने देखा होगा स्टेटस वगैरह हम बहुत ज्यादा डालते हैं इट्स मी, इट्स मी भी सही है, बट इट्स मी तब तक सही है जब तक इसके साथ कोई दूसरा सेंटेंस ना जोड़ा जाए। और आज मैं आपको Emphatic sentence सिखा रहा हूं पूरा सेंटेंस जोड़ के। देखो अगर आपको, अगर आप सिर्फ, अ, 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 मतलब इकलौता सेंटेंस लिखना चाह रहे हो इट्स मी तो सही है, इट इज मी बिल्कुल सही है, बट अगर आप पूरा सेंटेंस लिखना चाह रहे हो तो ये सेंटेंस बिल्कुल हो जाएगा गलत, क्योंकि यहां पे हमेशा कौन सा केस आना है, सब्जेक्टिव केस। और सब्जेक्टिव केस क्या है, आई। यू का सब्जेक्टिव केस यू, और जैसे ही, शी, दे, वी, मतलब आपको हिम, हर, देम और अस नहीं लगाना है यहाँ पे। अब देखते हैं आगे हम बढ़ते हैं, तो हम अभी हम बात करते हैं किस बारे में, इट इज आई। देखो यहाँ पे क्या है, अब मैं यहाँ पे वैसे इट वाज कर देता हूं तो सेंटेंस पूरा सही हो जाएगा। देखो इट वाज आई मतलब मैं ही तो था। मैंने आपको बोला था कि Emphatic sentence क्या होता है, एम्फेटिक मतलब जोर देके जब हम क्या कहते हैं। अगर आपको, अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी तो आप प्लेलिस्ट में जाके Emphatic sentence का पार्ट वन जरूर देखिएगा, तभी यहां पे आइएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो यहां पे क्या है, इट वाज आई, मैं ही तो था, हु सेव्ड यू, जिसने तुम्हें बचाया। समझ में आ रहा है, मतलब मैं ही तो था। जब मैं जोर देके बोलूं तो मैं क्या बोलूंगा, it was I, it was me who saved you नहीं बोलूंगा। ये क्यों नहीं बोलूंगा, क्योंकि यहां पे कौन सा केस आ गया, ऑब्जेक्टिव केस। और मैंने क्या बोला था, यहां पे हमेशा कौन सा केस आना है, सब्जेक्टिव केस। अगर आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव समझ में नहीं आ रहा है तो मैं एक नेक्स्ट वीडियो अलग से ले आऊंगा, बट आपको बस अब ये आपको, अ, माइंड में अपना बस ये रहना है कि आपको क्या लगाना है, आई, यू, ही, शी, ये वाले लगाने हैं बस, ठीक है। अब देखते हैं जैसे इट इज यू, ये बिल्कुल सही है कि मतलब तुम ही तो हो, इट इज यू, तुम ही तो हो, but who called me names. But अगर यहां पास्ट आ गया, यहां पास्ट आ गया तो हमें आगे भी पास्ट ही लगाना है, तो यहां पे हम क्या करेंगे, it was you, sorry ठीक है ना। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इट वाज यू, क्या लगाएँगे, इट वाज यू लगाएँगे, ठीक है ना। तो कैसे हम, अगर मैं बात करूं it was you who called me names, मतलब तुम ही तो थे जिसने क्या किया, मुझे गाली दी। अब देखो जब भी आपको सेंटेंस जोड़ना है तो इज और वाज के सहारे ही जोड़ोगे। It was I, it was you, it was he, जो भी लगाना है। जैसे अगर मैं नेक्स्ट वाला सेंटेंस कर रहा हूं इट वाज ही, मतलब वही तो था, मतलब मैं जोर देके बोल रहा हूं वही तो था, इट वाज ही। देखो आपको मेरे साथ साथ रिपीट करना है, आपको एक नोटबुक जरूर निकाल लेनी है। अगर आपको बहुत ही बेहतरीन इंग्लिश पढ़नी है तो आपको एक नोटबुक जरूर निकाल लेनी है और उसमें ये सारी चीज नोट करनी है। तो कैसे ना, it was he who invited me, मतलब यही तो था जिसने मुझे इनवाइट किया। आ रहा है आपके इतना समझ में? अब देखो ये तो रहा हमने जितने भी अभी हमने नाम के बारे में हमने बात कर ली, जितने भी जो, जो भी थे प्रोनाउन के बारे में हमने बात कर ली। बट अगर मैं, अगर मैं कुछ चीज, कुछ थिंग्स के बारे में बात करूँगा, यहाँ, यहाँ तो अभी व्यक्तियों के बारे में बात कर रहा था, तो मैं किससे जोड़ रहा था, हु से जोड़ रहा था, ठीक है। तो देखो आपको ये भी समझना है, जब भी आपको दो सेंटेंस जोड़ने हैं, जैसे एक सेंटेंस ये इट वाज आई, दूसरा सेंटेंस है सेव यू, तो अगर आपको आपने इन दोनों को जोड़ा है तो आपने हु से जोड़ना है या तो दैट से जोड़ना है। अब देखो हु से तब आप जोड़ोगे जब व्यक्तियों के बारे में बात हो रही होगी। किसके बारे में? देखो गौर से सुनिए कान खोल के, जब लिविंग की बात हो रही होगी, मतलब जब जिंदा लोगों के बारे में बात होगी, जिंदा जात मतलब जब जिंदा लोगों के बारे में बात हो रही होगी तो हम किससे जोड़ेंगे, हु से जोड़ेंगे। और जब व्यक्तियों के बारे में बातचीत नहीं हो रही होगी, मतलब जब वस्तुओं के बारे में बातचीत हो रही होगी, तो हम हु के अलावा दैट से जोड़ेंगे। देखें जरा, जैसे, जैसे अब देखो जरा, अब व्यक्ति के बारे में बातचीत नहीं हो रही है, जैसे एजुकेशन ही तो हमें समझदार बनाती है। हिंदी में देखें, एजुकेशन ही तो हमें समझदार बनाती है। यहां पे क्या है, मैं ही तो था, यहां पे क्या है, एजुकेशन ही तो है जो हमें समझदार बनाती है। अब जरा कोशिश करना, एजुकेशन ही तो है, बस क्या बदलना है, आई के आई की जगह बदल देना है। जैसे इट वाज आई लिखा था, यहां पे मैं क्या कर दूँगा, प्रेजेंट का सेंटेंस है, एजुकेशन ही तो है जो हमें समझदार बनाती है, तो इट इज एजुकेशन. समझ में आ रहा है? जरा देखिएगा गौर से, इट इज एजुकेशन समझ में आ रहा है आपके, दिख रहा है आपको सभी को? इट इज एजुकेशन, बस इट मतलब इट वाज या इट इज आई की जगह क्या डाल दिया मैंने, हमने इट इज एजुकेशन. अब यहां मैं चाहता तो हु से कनेक्ट कर लेता ना, देखो यहां पे हु से कनेक्ट कर लिया, बट यहां पे दैट मैंने इसलिए लगाया क्योंकि भाई एजुकेशन में जान नहीं है, वैसे जान तो एजुकेशन में है, अगर हम इनडायरेक्टली सोचे तो जान सिर्फ एजुकेशन में ही है, बट वैसे रियल में मतलब, सा, मतलब जैसे अगर मैं बात करूँ जिंदा नहीं है ना, तो नॉन लिविंग थिंग है, तो इट इज एजुकेशन. अब नॉन लिविंग थिंग है तो क्या है, that makes us sane. Sane का मतलब होता है समझदार, समझ में आ रहा है ना, आर यू सेन? तो अगर मैं बात करूं इसका मतलब क्या होता है, समझदार, ठीक है ना। It is education that makes us sane. अब देखो अगर मैं बात करता हूं प्रैक्टिस ही तो है जो आदमी को परफेक्ट बनाती है। यहां पे क्या था, अगर मैं बात कर रहा हूं, बात कर रहा हूं कि इट वाज यू, तुम ही तो थे, यहां पे क्या है, प्रैक्टिस ही तो है भाई। तो अब क्या आ जाएगा, इट इज, यहां पे यू की जगह क्या डाल देंगे, प्रैक्टिस जो है, तो इट इज प्रैक्टिस भाई। तो क्या है, प्रैक्टिस ही तो है, इट इज प्रैक्टिस। फिर यहां नॉन लिविंग थिंग है तो किससे जोड़ेंगे, that makes a man perfect, it is practice that makes a man perfect. फिर लास्ट है, अगर आप देखेंगे लास्ट देखिएगा, अभी तो अभी वीडियो की शुरुआत हुई है, अभी बहुत सारे, अ, अभी मैं आपको लगभग सात या आठ तरीके से बताऊंगा कि कैसे Emphatic sentence का यूज होते हैं। फिर क्या, फोन ही तो है जो मुसीबत की जड़ है कमबख्त, बोला होगा आपकी मम्मी ने भी बहुत बार। तो अगर मैं बात करूं फोन ही तो है, तो इट इज फोन, अब फिर जोड़ देना भाई, जोड़ देना, इट इज फोन। देखें कोशिश करें, it is phone that is bone of contention. देखो बोन ऑफ कंटेंशन मतलब होता है मुसीबत की जड़। क्या है, बोन ऑफ कंटेंशन, मुसीबत की जड़। कुछ भी मुसीबत की जड़ होगा बोन ऑफ कंटेंशन लगाते हैं ना, ठीक है। तो वैसे बोले, ए, फोन ही तो है जो मुसीबत की जड़ है, तो it is phone that is bone of contention. तो अब हम आगे देखते हैं, जो नेक्स्ट है वो है हमारा टू, मतलब विद टू, सिर्फ टू है, मतलब जो अब Emphatic sentence है वो किसके साथ यूज करना है, अब हमने टू के साथ, टी डबल ओ टू। ये मैं विद काट देता हूं, आप कंफ्यूज ना हो जाए, ठीक है ना। तो अगर मैं बात कर रहा हूं कि क्या अब एम्फेटिक जो सेंटेंस है दूसरा हम यूज कहां पे करेंगे, टू के साथ। टू का मतलब होता है भी, जैसे आपने बहुत बार बोला होगा ना, मैं भी, मैं भी तो आऊंगा, मैं भी तो गया था, मैंने भी तो किया। तो जब भी भी के बारे में बात आती है, देखो जब भी जोर, जिस जो मतलब जो भी वर्ड से जोर दिया जा सकता है वो सारे एम्फेटिक है मतलब। तो ये जो टू है इससे भी जोर देके हम बातचीत कहते हैं, मैं भी तो करूंगा, तो यहाँ पे टू का इस्तेमाल करते हैं। तो एम्फेटिक में टू कैसे यूज करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। देखो मैं आपको, आ, एक श-, मतलब, आ, अब देखो आप गौर से देखिएगा यहाँ पे बोल्ड में, ठीक है ना, मैं ये भी मिटो देता हूं अब, ठीक है। देखो टू का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है, टू से पहले भी कुछ आना चाहिए और टू के बाद भी कुछ आना चाहिए। मतलब टू की जो पोजीशन होगी वो कहाँ पे होगी, बीचों बीच होगी। समझ में आ रहा है कहाँ पे, बीचों बीच। ना तो टू आप सबसे पहले लिखेंगे, ना तो टू आप सबसे लास्ट में लिखेंगे अगर आप एम्फेटिक बना रहे हैं तो। टू की पोजीशन होनी चाहिए बिल्कुल बीचों बीच, बिल्कुल, तब जाके सही होगा। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं, अ, ज-, जैसे मैंने, मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूं तो मैं लिख दूंगा आई रीड न्यूज़पेपर, नॉर्मल सेंटेंस है, मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूं। बट अगर मैं बात करूंगा मैं भी तो न्यूज़पेपर पढ़ता हूं, तो मैं क्या लिखूंगा, आई टू। अब देखो टू आई नहीं कर सकता, ना तो मैं टू लास्ट में लिख सकता हूं। अगर मैं बोल, बात करूंगा मैं भी तो न्यूज़पेपर पढ़ता हूं, तो मैं क्या करूंगा, आई टू रीड न्यूज़पेपर। मैंने क्या बोला था, टू से पहले भी कुछ आना चाहिए और टू के बाद भी कुछ आना चाहिए, तब इसका से-, तब इसका सेंस क्या निकलेगा, मैं भी तो न्यूज़पेपर पढ़ता हूं। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं, अ, अब देखो, अ, जरा कोशिश करते हैं, अगर मैं बात कर रहा हूं ना मैं भी तो गया था, तो मैं कैसे बोलूंगा, आई टू। अब पास्ट बोलूंगा तो गया की गो की सेकंड फॉर्म क्या बोलूंगा, वेंट, तो आई टू वेंट मार्केट, मतलब मैं भी तो मार्केट गया था।
मैंने भी तो पढ़ाई की थी, भी देखो आई टू स्टडीड, मतलब मैंने क्या बोला, आ मतलब टू के आगे भी कुछ आना चाहिए और पीछे भी कुछ आना चाहिए, तब जाके बिल्कुल सही होगा। आ रहा है समझ में? जैसे हाँ, मतलब घर भी तो खरीदा गया था, तो कैसे आएगा, हाउस टू वाज बॉट, घर भी तो खरीदा गया था, पैसिव है तो हाउस टू वाज बॉट। अगर मैं बात करूं मैंने भी तो घर खरीदा था, तो कैसे बोलूंगा, आई टू बॉट हाउस। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? मतलब सीधा पास्ट, ठीक है ना। जैसे अगर मैं बात करूं मैं भी तो चलाऊंगा कार, तो I too will ride car. Simple सा सेंटेंस है, बट मतलब आपको क्या सब्जेक्ट के बाद टू लगा देना है, मतलब डूअर, मतलब जो काम कर रहा है ना उसके बाद टू लगा देना है। एक बहुत ही पॉपुलर सेंटेंस है और जो आप समझते हो कि ब-, मैं बिल्कुल सही बोलता हूं। जैसे हम बोलते हैं ना आई लव यू टू, क्या बोलते हैं हम, आई लव यू टू। आपने बोला होगा, आपने कभी बहुत सारे मूवी, मूवीज में भी सुना होगा आई लव यू टू। ये ग्रामेटिकल इनकरेक्ट है, पता है आपको, ये सही नहीं है भाई साहब। इसका मतलब होता है मैं तुमसे भी प्यार करता हूं, समझ रहे हो कि मतलब 15-16 और हैं जिनसे वो प्यार करता है या करती है, और तुमसे भी करता ही है वो। अगर या करता है, अगर किसी ने बोल दिया कि मैं तुमसे भी प्यार करती हूं या करता हूं, तो जूता निकाल के मारना भाई, और वो भी भिगो के मारना कि पचास साठ सौ, पचास साठ लोगों से और भी करती है क्या। तो इसका सेंटेंस क्या है, इसका एग्जैक्ट होगा आई टू लव यू, मतलब मैं भी तुमसे प्यार करता हूं। कहना तो तुम ये, ये चाह रहे हो ना, मैं भी तुमसे प्यार करता हूं, जैसे उसने बोल दिया मैं तुमसे प्यार करता हूं, तो आप भी क्या बोलोगे, मैं भी तुमसे प्यार करता हूं, या ये बोलोगे मैं तुमसे भी प्यार करता हूं। <laughs> सोच, सो, सोचो जरा, ठीक है ना, कि कितना भ्रम पाला हुआ था आपने कि, कि ये सेंटेंस सही है, ये सेंटेंस ग्रामेटिकल सही नहीं है। ग्रामेटिकल सेंटेंस क्या है, जो आप कहना चाह रहे हो। हाँ, अगर आप ये कहना चाह रहे हो कि मैं तुमसे भी प्यार करता हूं, तब बोलो खुला आई लव यू टू, मैं तुमसे भी प्यार करता हूं। और अगर तुम बोलना चाह रहे हो मैं तुमसे, मैं, मैं, मैं भी तुमसे प्यार करता हूं, तब आप क्या बोलोगे, आई टू लव यू। आगे हम बढ़ जाते हैं, देखो तीसरी जगह हम Emphatic sentence का कहां इस्तेमाल करेंगे, इवन। जब भी इवन के बारे में बात आएगी तो वहां पे भी Emphatic sentence का भी इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इवन भी क्या दर्शा रहा है, इवन भी जोर देके सेंटेंस पे कहा जाता है। अब इवन किस किस के साथ यूज क्या कर सकते हैं हम, did not plus even या तो कैन नॉट प्लस इवन। आपको दिख रहा होगा did not plus even और can not plus even. Did not मतलब पास्ट, कैन नॉट मतलब जहां पे पावर के बारे में बात आती है या सख्ता के बारे में बात आती है। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं she did not even talk to me, उसने मेरे से बात भी नहीं की, मतलब मुंह तक नहीं लगाया मुझे, मैं गया उससे बात करने, उसने मुंह तक भी नहीं लगाया मेरे को भाई, उसने बात भी, मतलब बात तक भी नहीं की उसने मेरे से। तो he did not even talk to me. Not हमेशा कहां आएगा, मैं आप जरा आप देखेगा, नॉट हमेशा कहां पे आएगा, आ, मतलब, सॉरी, इवन कहां पे आएगा, हमेशा नॉट के बाद, मतलब नॉट के बाद हमेशा इवन आएगा। क्या तो कैसे I did not even talk to me. अब जैसे he did not even teach, मतलब उसने पढ़ाया तक नहीं। क्या बोला उसने, उसने पढ़ाया तक नहीं। जैसे my father even did not get me bike, मतलब मेरे पापा ने मुझे बाइक भी नहीं दिलाई। आ रहा है समझ में, मेरे पापा ने क्या नहीं दिलवाई, बाइक नहीं दिलवाई मुझे, ठीक है ना, बाइक तक नहीं दिलवाई भाई मेरे पापा ने मुझे। तो इसका मतलब क्या है, मेरे पापा ने मुझे बाइक तक नहीं दिलवाई। अब मैं आगे आपको बढ़ा रहा हूं। अब जैसे करें बात करना चाह रहा हूं, अब देखो इसमें भी भी का सेंस आ रहा है, मेरे पापा ने भी मुझे बाइक तक नहीं दिलवाई। अब देखो जैसे, अब देखो यहाँ सकता का सेंस आएगा यहाँ, ठीक है ना, he can not even have food, मतलब वो बेचारे उसके हाथ भी नहीं है भाई, हाँ मतलब हाथ भी नहीं है, वो खाना मतलब हाथ नहीं है तो खाना तक भी नहीं खा सकता भाई, वो खाना भी नहीं खा सकता। अब यहाँ देखो वो खाना तक नहीं खा सकता, समझ में आ रहा है कितना जोर देके बोल रहे हैं, he can not even have food, वो खाना तक नहीं खा सकता। He can not even walk, बेचारे के, बेचारे के पास पैर नहीं है, एक्सीडेंट में मतलब गवा दिया उसने पैर, चल तक नहीं सकता भाई, वो सकता आ रहा है, चल तक नहीं सकता। तो कैसे बोलेंगे, he can not even walk. अब बोले वो बेचारा, मतलब हम, हम इस समय बेचारे घर से बाहर तक नहीं जा सकते, लॉकडाउन जो है, वरना कुटाई होगी जबरदस्त। तो कैसे बोलेंगे, we can not even go outside. कैसे बोलेंगे, we can not even go outside, मतलब हम घर से बाहर तक नहीं जा सकते। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा है सर इसमें भी भी आ रहा और इसमें भी भी आ रहा, तो अब इवन और नॉट को हम, अ, मतलब इवन और नॉट क्यों यूज करें, सिर्फ टू ही टू यूज कर लेंगे, सॉरी इवन और टू क्यों यूज करें, सिर्फ टू ही टू यूज कर लेंगे। तो मैं आपको बता देता हूं, टू आ रहा है जहां पे पॉजिटिव सेंटेंस है देखें, और इवन कहां पे आ रहा है, जहां पे निगेटिव सेंटेंस है। निगेटिव मतलब जहां पे नॉट आ रहा है, जहां पे नॉट आ रहा है वहां पे आप टू इस्तेमाल नहीं कर सकते, वहां पे आप इवन का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे मैं यहां पे ये नहीं कर सकता, आ, कि मतलब मैं यहां पे ये नहीं बोल सकता I did not even read newspaper, sorry मैं ये नहीं बोल सकता आई इवन रीड न्यूज़पेपर। यहां पे मुझे क्या लगाना पड़ेगा, आई टू रीड न्यूज़पेपर, क्योंकि ये पॉजिटिव है, यहां नॉट नहीं आया। जहां पे नॉट आएगा वहां पे ही इवन आएगा, बस इतना सा अंतर है। तो अब हम आगे देखते हैं, ये चौथा, दूसरा, तीसरा, अब चौथी जगह, चौथा है सो। अब देखो सो को कैसे हम यूज करेंगे, जैसे हम कभी कभार होता है जैसा राजा वैसी प्रजा, जैसा भाई वैसा बहन, सॉरी जैसे भाई वैसी बहन, अ, मतलब ऐसे हम बहुत ज्यादा, जैसे बाप वैसा बेटा, जैसी मम्मी वैसी उनकी बेटी, जैसा उसे, जैसा वो वैसा उसका दोस्त, ऐसा बोलते हैं ना, जैसा वो वैसा उसके दोस्त, जैसी उसकी संगति वैसी तो होगा वो। तो इसको हम कैसे यूज करेंगे, वो हम सो से हम यूज करते हैं। सो भी क्या करता है, जोड़ देता है, तो ये भी एक एम्फेटिक है, ठीक है। तो कोशिश करते हैं समझने की कैसे हम यूज करेंगे। देखो सो से पहले एक सेंटेंस आना जरूरी है, सो से पहले क्या आना जरूरी है, एक सेंटेंस आना जरूरी है, और उसके बाद आप is, am, are, was, were कुछ भी लगा सकते हो, ठीक है। किसके हिसाब से? सेंटेंस के हिसाब से। आप प्रेजेंट में बोल रहे हो, पास्ट में बोल रहे हो या फ्यूचर में बोल रहे हो, ठीक है। तो उसके हिसाब से इज, एम, आर या वज, वर आएगा। और उसके बाद क्या आएगा? अनदर डूअर, मतलब जब हम किसी और, अ, मतलब, अ, कर्ता के बारे में जो हम बात कर रहे हैं, डूअर मतलब जो काम करता है, जैसे जैसी राजा वैसी प्रजा, तो एक तो डूअर कहाँ है उसमें? राजा, तो वो तो पहला वाला सेंटेंस हो जाएगा। और दूसरा कर्ता क्या है? प्रजा, तो प्रजा लास्ट में आ जाएगी, मतलब दूसरे डूअर के तौर पे, अनदर डूअर मतलब, ठीक है। तो जैसे हम बोलते हैं जैसा, जैसा राजा वैसी प्रजा, देखो एज द किंग सेंटेंस हो गया पूरा ये, एज द किंग, और उसके बाद क्या लगाना है हमने? सो, सो लगा दिया। So are the subjects, are क्यों आया? क्योंकि ये प्लूरल है, आगे का हमें देखना है कि लास्ट का हमें देखना है, लास्ट सिंगुलर होगा तो यहाँ पे सिंगुलर आएगा, और अगर यहाँ पे प्लूरल हो गया तो यहाँ पे भी प्लूरल आएगा। जैसे अगर यहाँ सिंगुलर होता, होती यहाँ तो यहाँ पे क्या आता है? इज, बट यहाँ पे प्लूरल है तो यहाँ पे क्या आया? आर। आर क्या है? एक प्लूरल वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब जिसे हम कहते हैं। तो क्या आएगा? सो आर द सब्जेक्ट्स। यहाँ सब्जेक्ट्स का मतलब है प्रजा, मतलब जनता, पीपल। यहाँ पे आप कुछ और भी लगा सकते हैं, लगा सकते हो, जैसे सो आर द पीपल, कुछ भी कर लो आप, ठीक है ना। बट यहाँ प्लूरल ही आएगा। उसके बाद फिर आएगा जैसा भाई वैसी बहन। अब देखो इसमें दोनों सिंगुलर, जैसा भाई, जैसे जैसा राजा वैसी जैसा भाई, एज द ब्रदर वैसी ही उसकी सिस्टर, सिस्टर क्या है? सिंगुलर, तो यहाँ पे सिंगुलर आया तो यहाँ पे आर नहीं, यहाँ पे क्या आ रहा है? इज। सो आगे उसके बाद इज द सिस्टर, जैसा बाप वैसा बेटा, एज द फादर, अब क्या है बेटा, क्या है? सन, सिंगुलर, तो as, sorry so is the son. अब देखो बाप भी चालाक और बेटा भी, तो क्या आएगा? द फादर इज क्लेवर। आगे समझ में, द फादर इज क्लेवर मतलब, अ, पिताजी चालाक है तो वैसा बेटा भी चालाक है भाई, तो सो, सो उसके बाद फिर क्या इज एम आर। अब क्या सन क्या है? सन सिंगुलर है, तो फिर क्या आएगा यहाँ? Is, so is the son, simple सा बिल्कुल। मम्मी कंजूस तो बेटी भी, तो कैसे बोले? द मदर इज माइजर, मतलब, अ, अब देखो कंजूस को हम बोलते हैं माइजर, तो कैसे बोलेंगे, कैसे बोलेंगे अभी हम? The mother is miser so is the daughter, मतलब तो बेटी भी वैसी है, सो, और उसका आ रहा है देखो इज एम आर में से कुछ भी लगाना है, so is the daughter, simple सा है। बट यहाँ पे, अ, ये खत्म नहीं होता है, क्योंकि एक्चुअली अभी तक हम जो मैं बात कर रहे थे, हम यहाँ पे हम नो एक्शन के बारे में हम बात कर रहे थे। किसके बारे में? नो एक्शन। देखो यहाँ पे कहीं पे भी एक्शन नहीं है, किंग भी एक्शन नहीं है, ब्रदर भी एक्शन नहीं है, फादर भी एक्शन नहीं है, क्लेवर तो एक्शन होता ही नहीं है, माइजर भी एक्शन नहीं है, यहाँ पे कहीं पे भी ये एक्शन नहीं है। बट जब हम एक्शन के बारे में बात करते हैं, जैसा मैंने जुआ खेला, खेलना एक एक्शन है, बट राजा एक एक्शन नहीं है, भाई एक एक्शन नहीं है, क-, कंजूस एक एक्शन नहीं है, ठीक है ना। तो बट जैसे मैंने बोला मैंने जुआ खेला तो खेलना एक एक्शन है, जैसे मैंने, मैंने english बोली तो बोलना एक एक्शन है, मैं चैनल को सब्सक्राइब करता हूं तो ये एक एक्शन है। तो अगर मैं बात करूं जब जब हम एक्शन के बारे में हम बात करेंगे तो हम वहां पे क्या यूज करेंगे, देखते हैं, आगे बढ़ रहे हैं। तो जब जब हम एक्शन के बारे में बात करेंगे तो देखो जब जब एक्शन के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे सो, मतलब ये तो सही है, सेंटेंस और सो तो आएगा, पहले सेंटेंस आएगा उसके बाद सो आएगा, बट यहां अब is am are नहीं आएगा, यहां पे आएगा do does did will और उसके बाद अनदर डूअर। जहां पे is am are आता था बस उसकी जगह do does लगा देना है, do does या तो did will. अब आपको पता है कि do does कहां पे यूज होता है, अगर आपको do does नहीं पता है तो आपको हमारी पुरानी वीडियो देखनी पड़ेगी प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर की, जो हमारी प्लेलिस्ट में स्पो-, स्पोकन के पोर्शन में होगी, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा डू और does का, जितना हो सकता है लिंक देने की कोशिश करूंगा। अगर नहीं भी दे पाए तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसको पूरा देख सकते हैं। तो कैसे बोलेंगे, अब देखो यहाँ पे जब भी एक्शन आ जाएगा तो मैंने जु-, मैं जुआ खेलता हूं, तो जुआ खेलने को बोलते हैं गैम्बल, तो कैसे बोलेंगे आई गैम्बल, मैं जुआ खेलता हूं तो भाई भी खेल लेता है, तो तो के लिए सो आया, और उसके बाद भाई। अब प्रेजेंट में भाई क्या है, सिंगुलर, तो प्रेजेंट में ही और शी और सिंगुलर के लिए क्या आता है, does का उपयोग करते नहीं करते, तो कैसे बोले सो। अब यहां इन, इन चारों पांचों में से एक उठा लेना है, सो does my brother. तो ऐसी मेरा भाई english बोलता है, my brother speaks english, तो मैं भी बोलता हूं, तो मतलब मैं भी। अब आई के लिए क्या आता है, does तो आता नहीं, आई के लिए आता है डू, तो यहां पे क्या आएगा, सो do आई। देखो कोशिश करना यहां समझ रहे हैं, सो do आई। अब देखो जैसे कि, जैसे मैं चैनल सब्सक्राइब करूंगा तो मेरा भाई भी करेगा, तो कैसे बोलेंगे, I will, I will subscribe channel, so my, sorry, so will my brother, future का है। अब देखो जैसे, अ, मैंने चिकन खाया, अब पास्ट हो गया, मैंने चिकन खाया, आई टुक चिकन, तो मेरी बहन ने भी खाया, तो सो did my sister. मतलब यहां पे पहले क्या आना है, अ, do does did will आना है पहले। इतना समझ में आया आपको। नेक्स्ट देखते हैं पांचवी जगह, पांचवा, साम्राज्य के साम्राज्य तबाह हो जाते हैं। याद है वो भगत सिंह का थॉट, साम्राज्य के साम्राज्य तबाह हो जाते हैं बट उनकी जो विचारधारा है वो बची रहती है। तो वैसे ही इसको हम कैसे बोलेंगे, साम्राज्य के साम्राज्य। ऐसे ही वर्ड घर के घर। अगर मैं बात कर रहा हूं वीडियो पे वीडियो, खेल पे खेल, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, कार पे कार ली गई। ऐसे अगर हम कैसे, ऐसे वर्डों को हम कैसे यूज करेंगे, तो उनको यूज करने का एक फॉर्मूला होता है, और वो क्या होता है, आपको नाउन लगाना पड़ता है, सबसे पहले नाउन लगाना पड़ता है, और उसके बाद नाउन मतलब कुछ भी चीज, किसी भी चीज का नाम लगाना पड़ता है। कोई वो जो दो चीज सेम हो गई ना, जैसे कार की कार, बाइक के बाइक, साम्राज्य के साम्राज्य, घर के घर, तो उसके बीच में क्या लगाना, लगा देना पड़ता है, आफ्टर। जैसे अगर मैं बात करूं घर के घर, हाउस आफ्टर हाउस, बाइक पर bike, bike after bike, car पे कार, कार आफ्टर कार, बस इतना सा लगाना होता है और कुछ नहीं। और इसके बाद जो भी आएगा वो सिंगुलर फॉर्म में आएगा। क्या आएगा, सिंगुलर, मतलब इसके बाद जो भी आएगा वो सिंगल में आएगा। आप ये मत समझ लेना दो सेंटेंस है तो इसमें तब तो, तो दो जुड़ गए तो प्लूरल आएगा, तो प्लूरल नहीं आएगा, क्या आएगा? सिंगुलर आएगा। जैसे साम्राज्य के साम्राज्य तरह तबाह हो जाते हैं तो कैसे बोलेंगे? एम्पायर आफ्टर एम्पायर। कैसे बोलेंगे? Empire after empire collapsed, simple सा, क्योंकि, अ, खत्म हो गया, सॉरी, अ, देखो क्या है, अ, हो जाते हैं, तो एम्पायर आफ्टर, कैसे बोले, empire after empire is collapsed, ठीक है ना, हो जाते हैं वो। अच्छा अगर मैं बात करूं घर के घर बह जाते हैं तो होम आफ्टर होम वॉज, यहां पे वर नहीं क्या आएगा, वॉज। जैसे यहां पे क्या, क्या आया, इज, हो जाते हैं, इज आया यहाँ पे, वैसे यहाँ पे क्या आएगा, वॉज आएगा, तो क्या आएगा, home after home was washed away, मतलब घर के घर बह गए भाई। जैसे तुमने देखा होगा ना, बाढ़ आती है, नदी वगैरह आ जाती है, तो वो घर के घर क्या हो जाते हैं, बह जाते हैं, कार की कार बह जाती है भाई, ठीक है ना। तो क्या आएगा, वॉश्ड अवे, बस वॉश्ड अवे। वैसे वीडियो पे वीडियो देखी गई, जैसे आप भी देख रहे हैं ना, आप वीडियो पे वीडियो देख रहे हैं, तो, अ, कोशिश करेगा अगर आप वीडियो देख रहे हैं और, और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि आपके हर एक सब्सक्राइब, आपके हर एक लाइक, आपके हर एक शेयर से हमें उत्स-, हमें मोटिवेशन मिलता है। आप कोशिश करेंगे, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आप हमें मोटिवेट करें कि हम आपको, अ, आपके लिए कुछ बेहतरीन कंटेंट तैयार करके ला सकें। तो अभी हम आगे हम बात कर रहे थे किस बारे में, वीडियो पे वीडियो देखी गई। देखो वीडियो, आप पुरानी भी वीडियो देखें तो कैसे बोले, video after video has watched, simple सा हो गया। यहाँ पे भी क्या है, सिंगुलर वर्ब हैव नहीं, यहाँ पे हमेशा क्या आएगा, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी, ये आपको ध्यान रखना है। अब बढ़ते हैं, अ, छठे तरफ। अ, छठवीं जगह हम कहाँ पे यूज करेंगे Emphatic sentence को, छठी जगह हम यूज करते हैं एडजेक्टिव के केस में। अब एडजेक्टिव क्या होता है, जो भी किसी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन देता है, अच्छी बुरी, हर किसी मतलब, अ, मतलब जैसी भी इंफॉर्मेशन देता है, तो जो, जो वर्ड इंफॉर्मेशन देता है उसे हम एडजेक्टिव कहते हैं, चाहे वो अच्छी इंफॉर्मेशन हो चाहे वो बेकार इंफॉर्मेशन हो। जैसे अगर मैं बात करूं इट इज रॉन्ग, रॉन्ग क्या है, एडजेक्टिव, मतलब ये गलत है, it is wrong. It is right, ये क्या राइट भी क्या एडजेक्टिव, ये सही है, मतलब जैसे हम बोलते हैं ना यार ये ग-, मतलब गाली देना गलत है बिल्कुल, तो इट इज रॉन्ग। अगर मैं बात करूं english बोलना बिल्कुल सही है, इट इज राइट, ऐसे बोलते हैं ना। It is difficult, it is easy, it is not easy, it is not difficult, ये सारे क्या हैं, एडजेक्टिव्स हैं। ये, ये सारे क्या हैं, एडजेक्टिव्स हैं, और ये सारे क्या हैं, अ, मतलब Emphatic sentence है, ये सारे के सारे Emphatic sentence हैं। बट अगर मैं इसको जोड़ूंगा पूरे सेंटेंस से तो आपको कुछ नहीं करना, आपको दो सेंटेंसेस के बीच में टू लगा देना है। जैसे आपको दिख रहा है हर जगह टू, आपको कुछ नहीं करना। जो जब भी आप दूसरा सेंटेंस बोलेंगे कि, अ, मतलब जैसे अगर मैं बात करूं ये ट्रैफिक रूल तोड़ना गलत है, तो गलत है तो आपको समझ में आ गया एम्फेटिक है, गलत है ट्रैफिक रूल तोड़ना, तो इट इज रॉन्ग।
to break traffic rules. Simple सा है, सही है इंस्ट्रक्शन फॉलो करना किसी गवर्नमेंट के। आजकल गवर्नमेंट के जो इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं कर रहे हैं तो बहुत बेकार बात है, क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन फॉलो करेंगे तो आप बचे रहेंगे कोरोना से। तो उम्मीद है आप घर पे, अ, रहें और, अ, कुछ अपनी अच्छी आदतें डेवलप करें। तो अगर मैं बात कर रहा हूँ कैसे बोले, it is right to follow instruction of government, मतलब ये सही है इंस्ट्रक्शन फॉलो करना किसके, गवर्नमेंट के। इट इज डिफिकल्ट, बहुत टफ है भाई, टू स्टे एट होम, बात तो सही कह रहे हो, टफ काम है, बट, uh, मजा भी तो टफ काम में ही आता है। तो कैसे बोलेंगे, it is difficult to stay at home. फिर क्या, it is easy to talk big, मतलब बातें बड़ी-बड़ी करना आसान है, काम करके दिखाओ। तो कैसे बोलेंगे, it is easy to talk big. फिर क्या है, it is not easy to talk big, मतलब बड़ी-बड़ी बातें करना आसान, sorry it is not easy to pass, मैंने गलत पढ़ लिया, पढ़ लिया मैंने सेंटेंस, आप जरा गौ-, गौर से देखिएगा। It is not easy to pass UPSC exam, मतलब कोई आसान बात नहीं है ये, ठीक है ना, यार यूपीएससी एग्जाम पास करना। ने-, नेक्स्ट है it is not difficult to speak English, मतलब ज्यादा टफ टास्क नहीं है इंग्लिश, क्या इंग्लिश बोलना ज्यादा टफ टास्क नहीं है। तो अब हम देखते हैं लास्ट वाला, देखते हैं सेवेंथ नंबर पे इंपेरेटिव सेंटेंस। तो आपको अब पहले ही समझने होंगे, लास्ट है कि Emphatic sentence खत्म होने जा रहे हैं, तो थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है, बट ये बहुत नॉलेजेबल वीडियो है। तो ये जो इंपेरेटिव सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं जो हम आज्ञा वाले सेंटेंस होते हैं, जो हम ऑर्डर देते हैं। और ऑर्डर वाले सेंटेंस हमेशा और हमेशा सिंपल प्रेजेंट में ही बोले जाते हैं। सिंपल प्रेजेंट मतलब प्रेजेंट indefinite में ही बोले जाते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना, बैठ जा भाई, सिट डाउन, ओ भाई दरवाजा खोल दे, ओपन द डोर। अगर मैं ऐसे, अ, मतलब जब भी हम ऑर्डर देते हैं, क्रिकेट खेल ले भाई, अ, प्ले क्रिकेट, बैठ जा, सिट डाउन, अ, खड़े हो जाए, स्टैंड अप, अ, खाना खा ले, टेक फूड। ऐसे हम, अ, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इंपेरेटिव सेंटेंस में सिर्फ एक्शन बोलते हैं, कुछ नहीं बोलते, सिर्फ और सिर्फ एक्शन बोलते हैं। प्रेजेंट में बोलते हैं और सीधा एक्शन बोलते हैं। और अगर प्रेजेंट में बोलते हैं तो कैसे बोलेंगे हम, तो हमें सिर्फ और सिर्फ क्या लगाना पड़ता है, अ, अगर मैं इंपेरेटिव सेंटेंस बोल रहा हूं किसमें, जो इस समय हम पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं हम अभी, तो, अ, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ क्या लगाना है, डू लगा देना होता है। क्या लगा देना होता है, डू लगा देना होता है। तो गाइस, जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि जोर देके, अ, जोर देने वाले सेंटेंस हम पढ़ रहे हैं, तो जोर देके अगर हम बोलेंगे तो हमें सिर्फ और सिर्फ क्या लगा देना होता है, डू। जैसे हम पहले बोलते थे कि, अ, खाना खा ले तो टेक फूड, सिर्फ टेक फूड बोलते थे। अगर हम जोर देके बोलेंगे तो हम कैसे बोलेंगे, डू टेक फूड। जैसे अगर मैं बात करूं, पहले मैं बोलूंगा सिंपल सा बोलूंगा तो सब्सक्राइब द चैनल, बट अगर जोर देके बोलूंगा इंपेरेटिव में तो क्या बोलूंगा, डू सब्सक्राइब द चैनल। अगर मैं बात करूंगा कि, अ, सिर्फ मैं कमेंट करने को बोलूंगा तो बोलूंगा कमेंट, और अगर मैं, अ, जोर देके बोलूंगा तो क्या बोलूंगा, डू कमेंट या प्लीज डू कमेंट। ज्यादा आदर दूंगा तो बोल दूंगा प्लीज डू कमेंट। वैसे ही है कि अपने पापा को कॉल मिलाओ भाई, तो कैसे बोलेंगे, do call your father, normal call your father. और अगर इंपेरेटिव मतलब, अ, जोर देके बोल रहे हैं तो कैसे बोलेंगे, डू कॉल योर फादर।
फिर अगर मैं बात कर रहा हूं कि मैसेज सेंड करो तो कैसे बोलेंगे, डू सेंड मैसेज। तो आज के लिए इतना ही काफी है। तो ये जो अब बाकी बचा हुआ है ये आपका होमवर्क है, तो मैं आपको होमवर्क पहले बता देता हूं, पढ़ के बता देता हूं। जैसे तुम ही तो हो जो मेरे दिल में हो, इसको english मतलब ये जो सारा होमवर्क है वो कमेंट बॉक्स में, अगर आपने पूरी वीडियो देखी तो आपके समझ में आ जाएगा और आप सब चीज कर लेंगे। तो आपको कमेंट बॉक्स में फिर सारा क्या लिखना है, एग्जाम्पल लिखना है, ठीक है, english में। फिर क्या, मेरी बाइक ही तो है जो मेरे साथ रहती है हमेशा, वो कल चल तक नहीं पाया, मतलब कल वो कल चल तक नहीं पता पाया, पता नहीं कि चोट चाट लग गई होगी। जैसा गुरु वैसा चेला। मैंने कल गाली दी, मैंने कल गाली दी तो भाई ने भी दे दी। और क्या है, म-, कल मैंने किताब की किताब पढ़ दी भाई, मतलब बहुत सारी किताबें पढ़ दी। तो अगर मैं बात कर रहा हूं किस बारे में, अ, इस बारे में, तो आप अपने कमेंट करें तो उसको मैं चेक करूंगा, देखते हैं कि कितने लोगों के कमेंट सही आते हैं। तो, अ, चलते हैं, फिर मुलाकात करेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए thank you so much.
मेरा प्यारा भाई बहनों, चैनल तो Subscribe जरूर करें, हमारा हर एक वीडियो तो लाइक कमेंट और शेयर भी करें, और वे सकत ये वीडियो तो अपना दगड़ियों भाई बहनों और बुए बाबा दगड़ी भी शेयर करें, जिससे वही को नॉलेज भी बढ़ जाओ। और घंटी बजोड़ न बिसरे भाई।